आपको पताई होगा अभी कच्चे आम का सीजन आने वाला है और इन दिनों में हम सभी के घरों में अचार बनाया जाता है आम तोर पर जब हम अचार बनाते हैं तो उसे काट कर उसे सुखाया जाता है उसमें धेर सारे मसाले आट किये जाते हैं उसमें तड़का लगाया जाता है और फिर हम उसे रख देते हैं आंट दस दिन के लिए ताकि वो अच्छी तरह से गल जाए और 8-10 दिन बाद हमें वो अचार खाने को मिलता है तो अब आपको अचार के लिए इतना इंतजार करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है क्योंकि आज मैं आपके साथ एक ऐसे इंस्टन्ट अचार की रेस्पी शेयर करूँगी जिसे आप बना कर तुरंत खा सकते हैं तो फिर चलिए देखते हैं ये इंस्टन्ट अचार मैंने कैसे बनाया है और इसे बनाने के लिए हमें किन-किन चीजों की जरूरत है अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाएं और घंटी की निशान को दबाकर आल पर क्लिक करने से आप मेरी वीडियो सबसे पहले फ्री में देख सकते हैं वीडियो पसंद आए तो थमजब जरूर दे तो अचार बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक किलो कच्छे आम लिया हैं जिसको मैंने धोकर अच्छी तरह से सुखा लिया है तो इसे हमें काटना नहीं है इसे हम ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेंगे कदुकस कर लेंगे इसे तो देखिए फ्रेंट्स यहाँ पर मैंने सारे कच्छे आम को ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लिया है यनि इसे कदुकस करके रख लिया है और अचार के मसाले के लिए यहां पर मैंने लिया है 50 ग्राम जीरा और राई लेंगे हम 250 ग्राम और नमक लिया है मैंने 3 खाने के चमच भरके हल्दी पॉडर लेंगे हम 1 टी स्पून और लाल मिर्ची का पॉडर लेंगे हम 2 टेबल स्पून भरके तो बस यही सिंपल मसाले हमें लेने हैं अचार के लिए जो के हम सभी के गरों में मौजूद होते हैं तो फिर चलिए आगे की प्रोसेस करते हैं तो सबसे पहले हम यह जीरे को भून लेंगे तो देखिए जीरा हमारा अच्छी तरह से भून चुका है तो हमसे निकाल लेते हैं इसके बाद हम यह राई को भी भून लेंगे तो राई हमारी भून चुकी है इसे भी हम निकाल लेंगे तो फ्रेंट्स हमने राई और जीरे को अच्छी तरह से भून लिया है अब हम इसे एक मिक्सी में पीस कर इसका फाइन सा पॉडर तयार करके रख लेंगे इसके बाद हम एक बड़े से बरतन में ये ग्रेट कीवी कच्ची केरी को डाल देंगे ताकि ये कच्ची केरी में हमें मसाले मिक्स करने में आसानी हो सके तो फ्रेंट से ये सारी कची केरी मैंने इस बर्तन में डाल दिये है अब हम इसमें एक एक करके ये सारे मसाले एड़ करते जाएंगे तो मैं इसमें ये नमक एड़ कर रही हूँ और ये हल्दी पॉडर हम एड़ करेंगे लाल मिर्ची का पॉडर भी हम इसमें डाल देंगे और जो हमने राई और जीरे का पॉडर बना लिया था इसे भी हम इसमें डाल देंगे और फिर इन सबी मसालों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे तो कच्चे आम में हमने सारे मसाले अच्छी तरह से मिक्स कर लिए हैं अब हम इसकी तड़के की तैयारी करेंगे उससे पहले हम देख लेते हैं कि इसके तड़के के लिए हमें क्या-क्या चीज़ें चाहिए तो आचार के तड़के के लिए यहाँ पर मैंने 5 सूखी लाल मिर्च ली है और 12 से 15 मैंने करी पत्ते लिए हैं जिसको मैंने धोकर रख लिया है राई लेंगे हम 1 टेबल स्पून और जीरा लेंगे हम 1 टेबल स्पून तो ये चीजने चाहिए हमें अचार के तड़के के लिए तो अचार के तड़के के लिए यहाँ पर मैंने आईल रख दिया है गरम होने के लिए हम 1 किलो अचार बना रहे हैं इसलिए मैंने ये 300 ग्राम आईल लिया है तो आईल हमारा अच्छे से गरम हो चुका है तो मैं इसमें ये राई डाल रही हूँ और इसी के साथ हम इसमें ये जीरा भी डाल देंगे और जो सूखी लाल मिर्च हमने ली थी उसे हम इस तरह से तोड़ कर इसमें डाल देंगे तो यह सारी मिर्च मैंने तोड़ कर रख ली थी तो मैं इसमें ये डाल रही हूं और इसी के साध हम इसमें ये करीपता भी आइड कर देंगे तो इन सभी चीजों को हम लाइट ब्राउन होने तक पकाएंगे तो तड़का हमारा रेडी है तो हम इसमें ये ग्रेट कीवी केरी डाल देंगे गैस की फ्लेम को मैंने बंद नहीं किया है ये सारी केरी हम इसमें डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और जैसे ही ये अचार अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो हम इसकी गैस की फ्लेम आफ कर देंगे तो देखिए इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और गैस की फ्लेम को भी मैंने आफ कर दिया है तो अब हम इसे रख देंगे कुछ देर के लिए थंडा होने जब ये थंडा हो जाएगा तो हम इसे एक काच की बोटल में भर के रख लेंगे तो लीजे फ्रेंज तयार है मारा इंस्टन्ट अचार आप इसे जब भी मन करें बना कर खा सकते हैं ऐसा नहीं है कि आप इसे बहुत ज़ादा कॉंटिटी में बना कर रखें अगर आपके पास एक दो कहरी भी रखी वी है और आपका मन कर रहा है अचार खाने को तो आप इसे फॉरण बना कर खा सकते हैं तो उमीद करती हूँ आपको मेरी ये इंस्टन्ट अचार की रेसिपी पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें फैमिली मेंबर्स के साथ फ्रेंड्स के साथ और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे काइंडली सब्सक्राइब करें और बैल के बेटन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके तो मिलते हैं किसी और रेसिपी के साथ तब तक के लिए फरहिन को दीजे इजाज़त दुआओं में याद रखें अपना ख्याल रखें अल्ला हाफिज आपने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस बेटन को दबा कर भी आप मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं